यूटूब एब पर घंटी बजाओ और खबरे अभी तक की हर खबर की अपडेट पाओ की हरण उनको बहुत सब बाचे यह उपसेते उनको बहुत सब कामना भी धिन और इक इस भी सब बहुत पामने वी दी प्रादी में भारत वर्ट वर्ट के उतकर्स और खाय के उनका क्या युगान ओना चाहिए इसके लिए मैन आवान किया और मज़े उमीद है कि विजवीद से पढने वाले भी डियार थी, समाझ की बुरायों को दूर करने के लिए कथवर परिशम करेंगे. तो आज हम महारिशी मारकंडेश्वर युनिवरसिटी में हैं, कई सालों की महनत के बाद, आज वो दिन आया है यहां के बच्चों के लिए जब पॉन्वकेशन सेरमनी है, यानि कि दिक्षान समाहरो है, काफी खुश है बच्चे, बच्चों से जानेंगे कि इस दिन के लिए कितनी उन्होंने मेहनत की है और अज कितनी खुशी उनमें देखने को मिल रही है, क्योंकि पीछे इस वक्त हमारे मौझूद हैं, और आप देख सकते हैं कि काफी खुश है बच्चे, डिग्री सुनने मिल चुकी है, और इसे के साथ बच्चों से बात करते हैं, आज फाईन चाहिए अपर सोची यह धोर्दीग मैंट कर लिए पांसाव पूरे हो गया दिग्री मिल गया अगे किया कुछ प्लान गया खिस अगाट कूछ प्लान को फिरी । हम अगे कीशिरें भीन वोण टो से निदिए व्यूं जाट टो आपके अथा हूं थोब क्रिट सम्प्राइब इंजिनेरिंग काफी अच्छा लग रहा है तो फ्यूचर प्लानिंग्स के अब डिग्री मिल चुके अब आगे के लिए क्या कुछ सोचा है आगे के लिए कोई IT सेक्टर जाना है तो इसके लिए मैं आगे के लिए करूंगा और चाहिए कर आगे विए तो काफी दिनों के इंतार के बाद कैसे यह लम्हा आया है यह मोमेंट आया है तो कितनी खुशी बहुत ज्यादा बहुत ज्यादा खुशी है और यही प्रे करते हैं कि आगे भी हम लोग तरक्की करें और जो भी आने वाले स्टुडेंस उनके लिए ब कितने थैंक्फुल है या क्या मैसेज टीचर को देंगे बहुत बड़ा रोल है उसे जादा I I will say कि मेरे पैरेंट्स का है जिनों ने इतना सपोर्ट किया है और फामिली ने बहुत बड़ा रोल पे किया है तो I would thank my parents कितने सालों के महनत की यह जो नतीजा आपके हाथ मेंगे और विल आल मेसार कोलेज लाइफ रूम नाओ और इस तार्ट मिसिंग नाओ यूनिवर्सिटी के साथ काफी यादे जुड़े हुए है क्योंकि पांच साल बहुत लंबा वक्त होता है तीचर के लिए क्या कुछ विश्यस देकर जाएंगे जाते है वाल टीचर के लिए क्य अंडर टीचर संड थैंक यू तो सुना आपने बच्चों के साथ साथ पेरिंट्स में भी बेहत खुशी है और काफी खुशी का माहूल है क्योंकि लंबी मेहनत के बाद पांच साल की मेहनत के बाद आखिरकार वो लंभा आया है जब बच्चों को अपनी डिगरी मिली है औ सबसे पहले स्वागत आपका खबर अभी तक में तैंक यू सो माच तो सर आज यहां पर कॉन्व के कॉन्वकेशन था और बच्चों में काफी खुशी देखने को मिली तो किस तरीके का एक्सपीरेंस रहा पूरा देखिए कॉन्वकेशन किसी भी इनिवस्टी के लिए एक इंपॉर्टेंट फंक्शन होता है एक स्टुडेंट के लिए भी हमें अपने दिन याद हैं जब कॉन्वकेशन हमने कुरुक्षिता इनिवस्टी में अटेंड किया था तो बहुत अच्छा लगा ऑनरेबल गवर्नर उन्होंने समय निकाला बहुत अच्छा बोले वो स्ट इस उनिवस्टी के अगर हम बात करें तो काफी अच्छा प्लेटफॉर्म बच्चों को कहीं ना कई मिलता है और साथी साथ प्लेस्मेंट बच्चों की हो जाती है तो अब आज कॉन्वकेशन के बाद बच्चे काफी खुश थे उन्हें डिग्री मिले अब आगए अगले पर वो बढ़ेंगे तो इसी के साथ अब युनिवस्टी के शिक्षा के स्थर को और बढाने के लिए क्या कुछ किया जाएगा मेरी अपेक्षा है स्टूडेंट से कि जो उन्होंने ग्यान यहां से अरजित किया है उसको वो अपने फ्यूचर में यूज करें हाईर एजूकेशन के लिए जाएं यहां पर युनिवस्टी के अंदर भी हमारे पास आप्शन्स हैं और और कोर्स हम शुरू कर रहे हैं आन युनिवस्टी के अंदर बहुत पोटेंशल है हाला कि थोड़ा निया है केंपस लेकिन जो फिकल्टी है यहां पर और जो महौल है वो बहुत अच्छा है तो एक बहुत अच्छी जगह है स्टूइंट्स के पढ़ने के लिए तो हरीश कुमार शर्मा वाइस चांसलर हमारे साथ है युनिवसिटी के जिनों ने बताया कि शिक्षा के सतर को बढ़ाने की यहां पर कोशिशे की जाएंगी और बच्चे जो की यहां से सीख के जा रहे हैं वो उमीद करते हैं कि बच्चे उन्नती के पद पर चले और झाल